नमस्कार भाइयों और बहनों, junglee medicine यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। सत्यानाशी का पौधा कफ और पित्त का नाश करने वाला होता है। इसके पौधे से निकलने वाला दूध आंखों के लिए बहुत ही लाभकारी होता है। आंखों की सभी समस्याओं में इसका उपयोग किया जाता है। इसकी जड़ का लेप करने से सभी प्रकार की सूजन ठीक हो जाती है। यह पेट रोगों को भी ठीक करता है और चर्म रोगों में विशेष लाभकारी है। दांत, खाज, खुजली, पामा, सफेद दाग जैसी बीमारियों में यह सत्यानाशी बहुत ही लाभदायक होता है। और जो व्यक्ति मूत्र संबंधी विकारों से परेशान है या फिर धातु क्षीणता, नपुंसकता, शारीरिक कमजोरी ऐसी समस्याओं में भी यह सत्यानाशी का पौधा बहुत ही लाभ पहुंचाता है। वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा, जानकारी बहुत ही महत्वपूर्ण है, आपको हमेशा काम आएगी। पहले हम आपको इसकी पहचान करा देते हैं। यह सत्यानाशी का पौधा भारतवर्ष में सभी स्थानों पर देखा जा सकता है। मुख्यतः इसकी दो प्रजातियां देखी जाती हैं, एक सफेद फूल वाली और एक पीले फूल वाली। दोनों के ही औषधीय गुण लगभग लगभग समान होते हैं। कहीं कहीं पर इसके तांत्रिक प्रयोग भी किए जाते हैं। प्राचीन समय में सत्यानाशी और अन्य जड़ी बूटियों की सहायता से धातु परिवर्तन की क्रिया की जाती थी, जिससे तांबा, पीतल आदि धातुओं को सोने में परिवर्तित कर दिया जाता था। सत्यानाशी का पौधा कटीला होता है और जनवरी के बाद इस पर फूल आना प्रारंभ हो जाते हैं। इस पर पीले रंग के फूल लगते हैं जो दूर से ही चमकते हैं। संपूर्ण पौधा कांटेदार होता है और इस पर जो फलियां लगती हैं उसके अंदर बारीक सरसों के बीज की तरह बीज निकलते हैं। इन बीजों से तेल निकाला जाता है जो चर्म रोगों में बहुत ही लाभकारी होता है। इस सत्यानाशी के पौधे को अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग नाम से जाना पहचाना जाता है। कुछ लोग इसको सियाल कांटा, उजर कांटा, सत्यानाशी, स्वर्णछिरी, कटुपर्णी आदि नाम से जानते पहचानते हैं। दोस्तों, आप भी हमें कमेंट करके बताएं कि आप कौन से क्षेत्र में इसको क्या नाम से जानते पहचानते हैं। और इसका वनस्पतिक नाम है अर्जेमोनी मैक्सिकाना। तो चलिए इसके कुछ औषधीय प्रयोग जानते हैं जिनकी मदद से आप विभिन्न प्रकार की बीमारियों को दूर कर पाएंगे। सत्यानाशी के पत्तों को, टहनियों को तोड़ने पर पीले रंग का दूध निकलने लगता है। यह दूध आंखों के लिए बहुत ही लाभकारी है। इसका एक बूंद दूध और देसी गाय का घी तीन बूंद के लगभग आपस में मिलाकर रख लें और उसको अंजन करते हैं तो आंखों की समस्याएं दूर होती हैं। आंखों का इन्फेक्शन, आंखों में खुजली, आंखों में पानी आना, रतौंधी जिसमें रात को कम दिखाई देने लगता है, मोतियाबिंद की प्रारंभिक अवस्था इससे ठीक हो जाती है। कुछ लोग इसका दूध डायरेक्ट ही आंखों में लगा लेते हैं, उससे भी लाभ मिल जाता है, लेकिन आप घी के साथ इसका उपयोग करें तो अच्छा रहेगा। आंखों की बीमारियों को दूर करने के लिए सत्यानाशी के और भी काफी सारे उपयोग हैं, जैसे कि इसका रस निकालकर चार गुना गुलाब जल मिलाकर रख लें और उसको यदि आंखों में ड्रॉप की तरह डालते हैं तो उससे भी आंखों के रोग दूर हो जाते हैं।
या फिर सत्यानाशी के दूध को गाय के घी में मिलाकर उसको दीपक में जलाकर उसका काजल बना लें और उस काजल का इस्तेमाल करने से आंखों की समस्त प्रकार की समस्याएं दूर होने लगती हैं। सत्यानाशी के बीजों से तेल निकाला जाता है और ये तेल बहुत ही लाभकारी होता है। यदि किसी को सफेद दाग की समस्या है तो इसका तेल वहां पर लगाते हैं तो सफेद दाग ठीक होने लगते हैं। इसके तेल की 8 से 10 बूंद गिलोय के रस में मिलाकर पीने से पीलिया रोग ठीक हो जाता है। जिन व्यक्तियों को श्वास रोग, दमा या एलर्जी की समस्या है, वह सत्यानाशी के दूध को बतासा में 4-5 बूंद टपकाकर सेवन करते हैं तो बहुत ही अच्छे लाभ देखने को मिलते हैं और उनका रोग ठीक हो जाता है। सत्यानाशी के पंचांग का रस निकालकर 10 बूंद गाय के घी में मिलाकर सेवन कराते हैं तो उससे पाचन की समस्याएं दूर होती हैं, पेट की गड़बड़ियां ठीक होती हैं और पेट दर्द में तुरंत आराम मिलता है। जलोदर की समस्या को दूर करने के लिए सत्यानाशी एक रामबाण औषधि का काम करती है। इसके पंचांग का रस निकालकर 2 से 5 एम एल की मात्रा में दिन में 3 से 4 बार पिलाना चाहिए। इससे जलोदर की समस्या दूर होती है तथा पेशाब खुलकर आता है। सभी प्रकार के चर्म रोगों में सत्यानाशी बहुत ही अच्छा लाभ पहुंचाती है। दांत खाज खुजली पर इसके पंचांग का रस निकालकर लेप करने से रोग ठीक होने लगता है। या फिर इस सत्यानाशी के बीजों से निकलने वाले तेल को थोड़ी थोड़ी मात्रा में लगाते हैं तो उससे भी चर्म रोग में आराम मिलता है। यदि कोई घाव है जो ठीक नहीं हो पा रहा है तो ऐसे में सत्यानाशी बहुत ही अच्छा लाभ पहुंचाती है। यह पुराने घाव को भी जल्दी ठीक कर देती है। इसके पत्तों को पीसकर या फिर इसके पंचांग का रस निकालकर या फिर सत्यानाशी का दूध घाव पर लगाते हैं तो घाव जल्दी भरने लगता है। यदि चोट लग जाने के कारण कोई अंग कट जाता है और वहां से लगातार खून बह रहा है तो सत्यानाशी को पीस कर वहां पर लेप कर देते हैं तो खून का बहना रुक जाता है। चेहरे की सुंदरता बढ़ाने के लिए, चेहरे के कील मुहासे आदि को दूर करने के लिए सत्यानाशी के बीजों को बारीक पीस लें और उसमें सरसों का तेल मिलाकर चेहरे पर हल्के हाथों से मालिश करते हैं तो चेहरे की सुंदरता बढ़ती है, कील मुहासे और झाइयाँ दूर हो जाती हैं। सत्यानाशी की जड़ नपुंसकता को दूर करती है। इसकी जड़ का चूर्ण एक से आधा ग्राम की मात्रा में यदि नियमित सेवन किया जाए तो यह सभी प्रकार के मूत्र संबंधी विकार दूर करती है, शुक्राणुओं की कमी को दूर करती है, नपुंसकता दूर होती है, शीघ्र पतन, धातु रोग जैसी पुरुषों की सभी समस्याओं में बहुत ही अच्छा लाभ पहुंचाती है। और जिन महिलाओं में बांझपन की समस्या है वह भी इसकी जड़ का चूर्ण का सेवन करें। मात्रा आधी ग्राम से एक ग्राम तक ले सकते हैं और दूध के साथ दिन में दो बार तक ले सकते हैं। तो देखा आपने ये सत्यानाशी कितना लाभकारी पौधा है। भारत की सभी वनस्पतियों की रक्षा करना एवं उनका रोपण करना हम सभी का कर्तव्य बनता है। तो आइए वनस्पतियों की रक्षा करें एवं लोगों को जागरूक करें। उम्मीद करते हैं जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। यदि किसी प्रकार का कोई सवाल या विचार है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। आपको फिर मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ एक नई वीडियो में। नमस्कार।